कल मैं 12 बजे अपने सभी बड़े नेताओं के साथ MLA's MPs सब के साथ 12 बजे बीजेपी हेड़कॉर्टर आ रहा हूँ जिस जिसको आप जेल में डालना चाहते हैं आप जेल में डाल लो आप लोग देख रहे हो कि किस तरह से आम आदमी पार्टी के पीछे पड़ गए हैं ये लोग एक के बाद एक एक के बाद एक हमारे निताओं को जेल में डालते जा रहे हैं इन्होंने मेरे को जेल में डाल दिया, मनी सिसोधिया को जेल में डाल दिया, सतिंदर जैन को जेल में डाल दिया, संजय सिंग को जेल में डाल दिया, आज मेरे पी-ए को जेल में डाल दिया, अब ये कह रहे हैं रागव चड़ा भी अभी लंडन से लोटे हैं, कह रहे हैं रा हमारा कसूर क्या है हमारा कसूर यह है कि हमने दिल्ली के अंदर गरीब बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा का इंतजाम किया सरकारी स्कूल शांदार बनाए यह नहीं बना सकते इसलिए यह सरकारी स्कूल दिल्ली के रोकना चाहते हैं हमारा कसूर यह है कि हमने दिल्ली के अंदर मोहला क्लिनिक बनाए, सरकारी अस्पताल बनाए, लोगों के लिए फ्री दवाई का इंतिजाम किया, अच्छे इलाज का इंतिजाम किया, ये नहीं कर पा रहे, इसलिए ये दिल्ली के बिजली फ्री कर दी, ये फ्री बिजली बंद करना चाहते हैं, इन लोगों के बस की बात नहीं है, फ्री बिजली करना, ये हमारा कसूर है, मैं प्रधान मंतरी जी को बोलना चाहता हूं, प्रधान मंतरी जी, आप ये जेल जेल का खेल खेल रहे हो, कभी एक को जेल में डालते जिस जिस को आप जेल में डालना चाहते हैं, आप जेल में डाल लो, एक साथ जेल में डाल लो, आपको लगता है कि आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में डालके आम आदमी पार्टी को क्रश कर लोगे, ऐसे आम आदमी पार्टी क्रश नहीं होने वाली आप एक पर जाड डाल के देखें, आम आदमी पार्टी एक विचार है, जो पूरे देश के अंदर लोगों के दिल में चला गया है, जितने आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को डालोगी जेल में, उसे 100 गुना नेताओं इस ये देश पैदा करेगा, कल 12 बजे मैं अपने सभी के साथ, बीजेपी हेड़कॉर्टर आ रहा हूं, जिसको आपको जेल में डालना आप देखें, जेल में ठोती है.